हेलो बच्चों, how are you? I hope you all are fit and fine in your sweet home. तो बच्चों, पहले की आर्ट की वीडियो में आप सभी ने लेटर सी की हेल्प से ड्राइंग की थी ना? तो आज हम किसकी हेल्प से ड्राइंग करने वाले हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। अरे ये कौन है? ये तो आ से आलू है। दिख रहा है ना आप सबको, आ से आलू? हम्म, तो आज हम आ से आलू की हेल्प से आप सबको ड्राइंग करके बताने वाले हैं। उससे पहले चलो एक छोटी सी कविता भी गा लें अभी आलू की। गाएंगे, आप सबको बहुत पसंद भी है वो पोयम। चलो हम बोलते हैं, आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे, बैंगन की टोकरी में सो रहे थे, बैंगन ने लात मारी रो रहे थे, मम्मी ने प्यार किया हंस रहे थे, पापा ने पैसे दिए नाच रहे थे, भैया ने लड्डू दिया खा रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे, बैंगन की टोकरी में सो रहे थे, बैंगन ने लात मारी रो रहे थे, मम्मी ने प्यार किया हंस रहे थे, पापा ने पैसे दिए नाच रहे थे, भैया ने लड्डू दिया खा रहे थे। देखा आप सबने आलू को? आलू पहले कैसे स्माइल कर रहा था, फिर बैंगन ने लात मारी तो वो रोने लगा। ये दिख रहा है आपको एक्सप्रेशन कैसे बदल गए आलू के। फिर मम्मी ने उसको प्यार किया, फिर वो कैसे स्माइल करने लगा। ये हमारे एक्सप्रेशन होते हैं, है ना बच्चों? तो अभी हमें क्या करना है, अभी देखो आलू की हेल्प से हम फेस एक्सप्रेशन बनाने वाले हैं। अभी हम क्या करने वाले हैं, मम्मा से एक आलू को कट करा के लेने वाले हैं। आपको नहीं करना है, मम्मा को कट करके लेना है, ओके? और वो भी एक छोटा सा पीस, हमें आलू भी वेस्ट नहीं करना है बच्चों के। अभी हमने क्या करना है, और हमारे पास ये कुछ वाटर कलर्स हैं। आपके पास वाटर कलर्स नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं, मम्मा से थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी टर्मरिक होती है ना मम्मा की किचन में हल्दी, तो आप वो थोड़ा सा हल्दी का कलर भी लेके कर सकते हो। अभी मैं आपको दिखाती हूँ करना क्या है आपको। ये दिख रहा है आपको? अरे वाह, ये तो स्माइली फेस है, ये आप सबका फेस है, और ये तो सैड फेस है, और ये एंग्री फेस है। मैम ने ये बना के रखा है क्योंकि ड्राई होने में टाइम लगता है। तो अभी मैं आप सबको दिखाती हूँ कि आप सबको क्या करना होगा। हम्म, अभी मैं कौन सा कलर लूँ, कौन सा कलर लूँ? ठीक है, येलो कलर ही लूँ। आप सबको एक और स्माइली बना के दिखा दूँ। ओके चलो, अभी देखो मैम ने क्या किया है, एक छोटा सा कॉटन का छोटी सी कॉटन लिया और उसमें हल्का सा कलर को डिप किया और ये जो कटा हुआ आलू है हमारा, उस पर हमने ये कलर स्प्रेड कर दिया है। ओके, ये देखो बच्चों, अभी क्या करना है हमें, ये मैम ने चम्मच भी, स्पून भी लगा के रखा है ताकि आपको पकड़ने में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। अभी ये ऐसे हम इसको स्टैम्प करेंगे, ठीक है। ये देखो हमारा आलू का स्टैम्प इस पे लग गया, दिखा आपको? One more, okay one more. पर ध्यान रखना है आपको आलू वेस्ट नहीं करने हैं, बस छोटा सा एक पीस ही लेना है, क्योंकि अभी तो हमें हर चीज़ का बहुत अच्छे से यूज़ करना है। मार्केट में जल्दी से कोई चीज़ें मिल नहीं रही है ना, आप सब बहुत समझदार बच्चे हैं। ओके, ये देखो मैम ने टू जगह स्टम्प कर दिया है आलू को, ठीक है। अभी क्या करना है, अभी ये तो ड्राई होने में टाइम लगाएगा। अभी उसके बाद में आपको अगर और भी कुछ ऐड करना है इसके साथ साथ, तो अभी तो ये अभी गीला है ना, अगर मैं स्केच से इसको करूँगी आउटलाइन तो ये फैल जाएगा। तो अभी हम जब तक ये सूख रहा है तब तक मैं आपको कुछ और डिज़ाइन भी दिखा देती हूँ, ठीक है। अगर आपने ये भी बना लिया है तो कुछ और ड्राइंग भी कर सकते हैं। ये देखो हमने इसको डिप करके ऐसे हम इसके पास में ऐसा भी कर सकते हैं, दिख रहा है बच्चों? कोई सा भी डिज़ाइन बना सकते हैं अभी इसकी हेल्प से हम। ये देखो एक फ्लावर बन गया है ना बच्चों। अभी और क्या कर सकते हैं हम, अभी इसको आसपास में हम ये देखो अभी ठीक, आप पहले इसको ड्राई हो जाने देना, ठीक है। अगर ड्राई नहीं हुआ ये तो अच्छे से आपका स्माइली बनेगा नहीं। अभी टीचर आपको दिखाने के लिए ही ऐसा कर रही हैं, ठीक है। आप सबको तो ध्यान देना है, आप सब अच्छे बच्चे हैं, इसको थोड़ा सा पहले ड्राई होने देना, उसके बाद ही आपका स्माइली रेडी है। आपने देखा था ना आलू को भी स्माइल करते हुए और सैड होते हुए भी देखा था, तो अभी आपकी ड्राइंग तो रेडी हो गई। Okay, take care, bye bye. आप अपनी ड्राइंग मुझसे शेयर कीजिएगा। बाय बाय बच्चों।